और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। साथ ही साथ ऑल का बटन दबा लीजिएगा।
तो हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं यहां पर टॉप फाइव बेस्ट फोन, वो भी सुपर एमोलेड डिस्प्ले वाले। अगर आप एक best super AMOLED display phone लेना चाहते हैं जिसमें आपको एक अच्छी डिस्प्ले मिले, साथ ही साथ आप लोगों को एक अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस और आपको एक बड़ी बैटरी और एक ज़बरदस्त प्रोसेसर मिले। जब बेस्ट डिस्प्ले होती है तो उसमें सारा का सारा रोल डिस्प्ले का ही होता है। अगर देखा जाए फ़ोन्स में सबसे ज़्यादा रोल डिस्प्ले का होता है और ज़्यादातर लोग डिस्प्ले ही को देख कर लेते हैं। कुछ लोग बड़ी डिस्प्ले देख कर लेते हैं, कुछ लोग छोटी डिस्प्ले देख कर लेते हैं, कुछ लोगों को सुपर एमोलेड चाहिए होता है, कुछ लोगों को ओलेड चाहिए होता है, को लोग कुछ लोगों को आ, आप लोगों कुछ लोगों को फ्लूइड चाहिए होता है, कुछ लोगों को सिंपल सी डिस्प्ले चाहिए होती है सिंपल सा वर्क करने के लिए। लेकिन अगर आपको सुपर एमोलेड पसंद है, आप चलाते हैं, आपने पहले एक्सपीरियंस कर रखा है, तो आपको पता होगा कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले बहुत ही ज़बरदस्त डिस्प्ले होती है जिसमें आपको मूवी देखने का एक्सपीरियंस बहुत ही इन्हेंस हो जाता है, गेमिंग करने का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं उन लोगों को जो सुपर एमोलेड डिस्प्ले यूज़ कर चुके हैं, या फिर उन्होंने देखा है किसी को चलाते हुए, या फिर किसी दुकान पर गए देखा, उनको ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा तो वो ख़रीद लेते हैं। तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले अगर आप लेना चाहते हैं, वो भी एक बेस्ट फ़ोन में, आपका बजट कोई भी हो सकता है, अंडर फिफ्टीन थाउजेंड भी हो सकता है, आपका बजट अंडर ट्वेंटी थाउजेंड भी हो सकता है और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के ऊपर भी जा सकता है। और अगर देखा जाए तो आप लोगों को जब इससे ऊपर आप जाते हैं तो वहाँ पर आपको फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, ओलेड डिस्प्ले मिल जाती है, बहुत सारी डिस्प्ले आती हैं, तो वो सारी डिस्प्लेज आप लोगों को मिल जाती हैं। तो ज़्यादातर सैमसंग जो है सुपर एमोलेड डिस्प्ले यूज़ करता है अपने फ़ोन्स में, चाहे वो कम रेंज का हो या ज़्यादा रेंज का हो, सुपर एमोलेड डिस्प्ले ज़्यादा यूज़ करता है सैमसंग, बाकी अदर कंपनी भी कई बार यूज़ कर लेती हैं। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और बताते हैं आप लोगों को टॉप फाइव बेस्ट फ़ोन। शुरुआत करेंगे अपने पांचवें फ़ोन से। तो पांचवा फ़ोन हमारा आता है सैमसंग का गैलेक्सी एम थर्टी वन। अगर इस फ़ोन की बात करें तो इस फ़ोन में आप लोगों को बड़ी डिस्प्ले मिलती है, उसके साथ साथ आप लोगों को सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, जहां पर आप लोगों को एक बड़ी एंड ह्यूज बैटरी और एक अच्छा प्रोसेसर मिलता है। गेमिंग वगैरह भी आप इसमें आराम से कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इस फ़ोन की स्पेक्स और प्राइस और बताते हैं आप लोगों को इस फ़ोन के बारे में कि कितना ज़बरदस्त फ़ोन है और आपको लेना चाहिए या नहीं। अगर बात करें परफॉर्मेंस की तो आप लोगों को ऑक्टा कोर 2.3 गिग्स का सैमसंग एक्सिनॉस 9 प्रोसेसर मिलता है, जो कि सिक्स जी बी रैम और चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज के साथ आप लोगों को मिलता है। डिस्प्ले में आप लोगों को 6.4 इंचेस की एक बड़ी डिस्प्ले मिलती है, जो कि फुल एच डी डिस्प्ले होती है और सुपर एमोलेड डिस्प्ले होती है, जो कि 403 पी पी आई डेंसिटी के साथ आप लोगों को मिलती है, यानी कि ब्राइट एंड क्रिस्प मिलती है। एजेस और चिन बहुत ही पतले मिलते हैं आप लोगों को। यहाँ पर आप लोगों को वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है देखने में। फोन आप लोगों को देखने में बहुत ही औसम लगता है। जहां पर अगर बात करें कैमरे की तो आप लोगों को 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सिस्टम मिलता है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल, 5 मेगापिक्सल का डेप्थ एंड 5 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस।
तो यहाँ पर आप लोगों को कैमरा परफॉर्मेंस में बहुत ही एनहांसमेंट मिलती है, यानी कि 5 मेगापिक्सल का डेप्थ मिल रहा है, साथ ही साथ 5 मेगापिक्सल का आप लोगों को माइक्रो लेंस मिल रहा है। तो इससे थोड़ी सी इंक्रीजमेंट हो जाती है कैमरा परफॉर्मेंस में, जहाँ पर 32 मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिल रहा है, यानी कि बहुत, यानी कि दोनों फ्रंट और बैक से आप लोगों को दोनों ही तरफ से बहुत ही अच्छी कैमरा परफॉर्मेंस मिलने वाली है। वहीं पर बैटरी की अगर बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी आप लोगों को मिलती है, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है और U S B type C port मिलता है, जो कि एक बहुत ही ज़बरदस्त मुझे लगता है फ़ोन बन जाता है, क्योंकि सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिल रही है। साथ ही साथ आप लोगों को फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है उस फ़ोन में, और उसके साथ साथ super AMOLED display, quad camera setup, thirty two megapixel का फ्रंट में कैमरा और एक अच्छा प्रोसेसर, सिक्स जी बी रैम। तो ये सारी चीज़ें इस फ़ोन को बहुत ही अच्छा बनाती है। साथ ही साथ अगर आप इसका और अदर वेरिएंट लेते हैं तो वो भी आप लोगों को मिल जाता है। वैसे ये वेरिएंट जो आप लोगों को छः जी बी रैम और चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है, वो आप लोगों को मिलता है यहाँ पर पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये की। तो सोलह हज़ार रुपये की कीमत में आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। अब रही बात यहाँ पर कि इस फ़ोन को बाय करना चाहिए या नहीं। अगर आप डे बाय डे में यूज़ करना चाहते हैं, ज़्यादा गेमिंग नहीं करना चाहते हैं और आप एक अच्छी डिस्प्ले चाहते हैं कम बजट में, तो इस फ़ोन को आप बाय कर सकते हैं। ये पांचों चीज़ें इस फ़ोन में आती हैं, आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने चौथे फ़ोन की तरफ, जो कि एक बहुत ही अच्छा फ़ोन निकल कर आता है, वो भी सैमसंग ही की तरफ से है। चलिए जानते हैं इस फ़ोन के बारे में। ये थोड़ा अपग्रेडेड वर्जन है एम थर्टी वन का, ये है M thirty one S. Samsung Galaxy M thirty one S में आप लोगों को ज़्यादा स्पेक्स मिल जाती है अच्छी और बहुत ही अच्छी क्वालिटी वगैरह मिल जाती हैं। और अगर देखा जाए तो इसमें प्राइस भी थोड़े से ज़्यादा मिल जाते हैं आप लोगों को। चलिए जानते हैं इस फ़ोन के स्पेक्स और price. Samsung Galaxy M thirty one S की अगर बात करें तो ये फ़ोन आप लोगों को मिलता है परफॉर्मेंस के मामले में ऑक्टा कोर टू पॉइंट थ्री गिग्स के सैमसंग एक्सिनोस नाइन प्रोसेसर के साथ, जो कि एक ठीक ठाक प्रोसेसर है, पावरफुल एंड एफिशिएंट है, जहां पर सिक्स जी बी रैम मिलती है आप लोगों को, जो कि परफॉर्मेंस को एनहेंस कर देती है, और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है, यानी कि इंटरनल स्टोरेज आपको अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो इसमें आपको मिल जाता है। डिस्प्ले आप लोगों को मिलती है 6.5 इंचेस की, जो कि एक बड़ी डिस्प्ले होती है, जहां पर आपको एक बहुत ही महीन सा डॉट नॉच डिस्प्ले मिलता है। डॉट नॉच डिस्प्ले यानी कि एक बहुत ही पतला सा डॉट होगा बीच में, टॉप बॉटम में, वहाँ पर आपको वो नॉच देखने को मिलती है, यानी कि डिस्प्ले में ज़्यादा पता नहीं लगेगा कि आपका फुल व्यू डिस्प्ले फ़ोन है या फिर डॉट नॉच डिस्प्ले फ़ोन है। एजेस और चिन बहुत ही पतले और महीन मिलते हैं। सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है four zero five P P I density के साथ, दो की, जो कि देखने में बहुत ही औसम लगता है फ़ोन आप लोगों को। जब आप हाथ में लेंगे तो आपको फील होगा। कैमरे की बात करें तो sixty four plus twelve plus five plus five megapixel का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है। जैसे कि मैंने बताया कि एम थर्टी वन में आप लोगों को बहुत ही अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस मिलती है, तो इसमें भी आप लोगों की कैमरा परफॉर्मेंस बहुत ही इंक्रीज हो जाती है, जहाँ पर वाइड एंगल का आप लोगों को ट्वेल्व मेगा पिक्सल का मिल रहा है, बा-, बाकी आप लोगों को फाइव मेगा पिक्सल का डेप्थ एंड फाइव मेगा पिक्सल का माइक्रो लेंस मिल रहा है एलईडी फ्लैश के साथ, जहाँ पर थर्टी टू मेगा पिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिल रहा है। तो कैमरा परफॉर्मेंस बहुत ही लाजवाब हो जाती है। वहीं पर अगर देखा जाए तो सिक्स थाउजेंड एम एच की आप लोगों को बैटरी मिलती है, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है और U S B type C port मिलता है।
और अगर इस फ़ोन के प्राइस की बात करें तो ये आप लोगों को फ़ोन मिलता है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये की कीमत में, यानी कि बीस हज़ार रुपये की कीमत में आप इस फ़ोन फ़ोन को बाय कर सकते हैं। अब इसमें खास फीचर्स क्या हैं, देखा जाए तो इस फ़ोन में आप लोगों को इंटरनल स्टोरेज ज़्यादा मिल रहा है, बल्कि इसमें प्रोसेसर जो आप लोगों को मिलता है वो थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है। वहीं पर आप लोगों को इस फ़ोन में जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो बहुत ही लाजवाब मिलती है। एम थर्टी वन से अपग्रेडेड मिलता है आप लोगों को। सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले आप लोगों को मिल रही है, जहाँ पर डिस्प्ले जो आप लोगों को थोड़ी सी डॉट नॉच डिस्प्ले मिलती है, देखने में फ़ोन बहुत ही प्रीमियम लगता है। तो ये सारी खूबियाँ आप लोगों को इस फ़ोन में मिल रही। अब ये फ़ोन कौन लोग ले सकते हैं? अगर आपका बजट है बीस हज़ार रुपये का और आप एक प्रीमियम और अच्छा सा फ़ोन लेने को सोच रहे हैं डे बाय डे यूज़ करने में और हल्की फुल्की गेमिंग करने के लिए, तो इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। कैमरा परफॉर्मेंस के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो इस फ़ोन को डेफिनेटली खरीद सकते हैं। तो दोस्तों ये फ़ोन आप बाय कर सकते हैं अगर आपका बीस हज़ार रुपये का बजट है। अब चलते हैं अपने यहाँ पर तीसरे फ़ोन की तरफ, जो कि एक हमारा वो भी अच्छा फ़ोन है। इस फ़ोन के बारे में बताएंगे आप लोगों को, इस फ़ोन में आपको ख़रीदना चाहिए या नहीं। और ये भी फ़ोन हमारा आता है सैमसंग की तरफ से। अब अगर आपका बजट कम है और आप इस बजट में एक अच्छा सा सुपर एमोलेड डिस्प्ले फ़ोन लेना चाहते हैं तो ये सैमसंग आप लोगों को देता है, यहाँ पर ज़बरदस्त फ़ोन देता है, जो कि है सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन। जी हाँ दोस्तों, सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन आप लोगों को बहुत ही अच्छी स्पेक्स के साथ मिलता है। और अगर देखा जाए तो इस फ़ोन में आप लोगों को कम प्राइस भी मिल जाती है, आपको सोलह हज़ार रुपये नहीं लगाने पड़ते हैं, आपको ये फ़ोन चौदह ही हज़ार रुपये में मिल जाता है। तो चलिए जानते हैं इस फोन के स्पेक्स और प्राइस। सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन की अगर बात करें तो परफॉर्मेंस के मामले में ऑक्टा कोर टू पॉइंट थ्री गिग्स का आप लोगों को सैमसंग एक्सिनॉस नाइन प्रोसेसर मिलता है, जो कि चार जी बी रैम आप लोगों को इस फोन में मिलती है और चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है। तो परफॉर्मेंस के मामले में तो आप लोगों को ठीक ठाक परफॉर्मेंस मिल जाती है। जहां पर अगर डिस्प्ले की बात करें तो आप लोगों को 6.4 इंचेस की एक full H D super AMOLED display मिलती है, जो कि four zero three P P I density के साथ आती है। देखने में आप लोगों को फ़ोन अच्छा लगेगा, एजेस आप लोगों को पतले मिलेंगे, चिल हल्का सा मोटा मिलेगा। जहां पर आप लोगों को वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलेगी, वो डॉट नॉच नहीं मिलेगी महीन वाली, यहाँ पर आप लोगों को थोड़ी सी मोटी मिलेगी वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले। जहाँ पर कैमरे की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा देखने को मिलेगा इस फोन में। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल एंड 5 मेगापिक्सल का आप लोगों को डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। जहां पर एलईडी फ्लैश लाइट आप लोगों को मिलेगी और 20 मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलेगा। तो कैमरा परफॉर्मेंस बहुत ही लाजवाब आप लोगों को इस फोन में मिलेगी। वहीं पर अगर बैटरी की बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिलेगी, यानी कि छः हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और U S B type C port आप लोगों को मिलने वाला है। वहीं पर अगर इस फोन के प्राइस की बात करें तो ये फोन आप लोगों को तेरह हज़ार सात सौ निन्यानबे रुपये की कीमत में मिल जाएगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी प्राइस भी है। और अगर देखा जाए तो आप लोगों को यहाँ पर कई सारी चीज़ें मिलनी। अब ये फ़ोन किन लोगों को ख़रीदना चाहिए जिनका बजट कम है। अगर आप अंडर फिफ्टीन थाउजेंड की रेंज में एक सुपर एमोलेड फ़ोन लेना चाहते हैं तो ये फ़ोन आप बाय कर सकते हैं। ये है हमारा सुपर एमोलेड डिस्प्ले फ़ोन। इसमें आप लोगों को सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिल जाती है, साथ ही साथ एक अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस मिल जाती है और आप लोगों को एक अच्छा प्रोसेसर मिल जाता है। डे बाय डे यूज़ करना हो, हल्की फुल्की गेमिंग करनी हो और मूवीज़ वगैरह देखनी हो और गेमिंग वगैरह करनी हो हल्के फुल्की, तो आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। यानी कि ऑफिस पर्पज़ वाला कोई बंदा अगर ख़रीदना चाहता है तो इस फ़ोन को बाय कर सकता है। बाकी अगर गेमिंग, हाई गेमिंग करनी है तो इसके मैं, इसके लिए मैं आप लोगों को सजेस्ट नहीं करता हूँ। आता है हमारा यहाँ पर दूसरा फ़ोन, जो कि आप लोगों को एक अच्छी परफॉर्मेंस देता है। यानी कि अगर आपको गेमिंग करनी हो, आपको हाई इन गेमिंग करनी हो, लाइव स्ट्रीमिंग करनी हो, आप लोगों को यहाँ पर वीडियोग्राफी करनी हो या फिर एनी अदर कोई भी वर्क करना हो, मूवी वगैरह देखनी हो, हाई डेफिनेशन देखना हो, फोर के में देखना हो, ये फ़ोन आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोन है। मैं बात कर रहा हूँ Realme 7 Pro की। जी हाँ दोस्तों, Realme 7 Pro में आप लोगों को मिलती है सुपर एमोलेड डिस्प्ले, ज़बरदस्त कैमरा परफॉर्मेंस, एक बहुत ही ज़बरदस्त बैटरी लाइफ, साथ ही साथ आप लोगों को एक अच्छा प्रोसेसर जिसमें आप गेमिंग वगैरह बाकी हाई एंड गेम्स कोई भी खेल सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इस फ़ोन के स्पेक्स और प्राइस, फिर बताते हैं आप लोगों को कि ये फ़ोन आप लोगों के लिए कितना अच्छा हो सकता है, आपको ये फ़ोन बाय करना चाहिए या नहीं। Realme 7 Pro की अगर बात करें तो परफॉर्मेंस के मामले में ऑक्टा कोर 2.3 गिग्स का स्नैपड्रैगन 720G processor मिलता है, जो कि सिक्स जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज के साथ आप लोगों को मिलता है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक ज़बरदस्त प्रोसेसर मिल रहा है स्नैपड्रैगन 720G, जो कि एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। यहाँ पर सिक्स जी बी रैम मिल रही है आप लोगों को और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिल रहा है। तो ये दोनों चीज़ें बहुत ही ज़बरदस्त हो जाती हैं। अगर देखा जाए तो स्टोरेज आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मिल रहा है। वहीं पर देखा जाए तो आप लोगों को डिस्प्ले के मामले में 6.4 इंचेस की super AMOLED full HD display देखने को मिलती है, जो कि आप लोगों को four zero four one one P P I density के साथ मिलती है। जहां पर आप लोगों को टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर पंच होल डिस्प्ले मिलती है। एजेस और चिन बहुत ही पतले मिलते हैं, फ़ोन देखने में बहुत ही ऑसम लगता है फ्रंट और बैक से। तो डिस्प्ले के मामले में बहुत ही अच्छा निकल कर आता है और अगर आपको मूवी वगैरह देखनी हो, गेमिंग करनी हो तो उसमें बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोन है। कैमरे की बात करें तो sixty four plus eight plus two plus two megapixel का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है एलईडी फ्लैश के साथ और थर्टी टू मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलता है। तो कैमरा परफॉर्मेंस लाजवाब आप लोगों को इस फ़ोन में मिल जाती है। वहीं पर बैटरी अगर देखा जाए तो थोड़ी सी मुझे डिसअपॉइंटिंग लगा कि इसमें बैटरी थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए थी, लगभग फाइव से सिक्स थाउजेंड एम एच होनी चाहिए थी, लेकिन इसमें आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है, सुपर डार्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है और U S B type C port मिलता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इस फ़ोन में मिल जाती हैं। तो अगर देखा जाए तो ये फ़ोन उन लोगों के लिए है जो गेमिंग करना चाहते हैं और मूवीज़ वगैरह दिन भर में यूट्यूब वगैरह देखा करते हैं, तो उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहेगा। और अगर वीडियोग्राफी करना चाहते हैं, बाकी अदर हाई एंड वर्क करना चाहते हैं तो Realme 7 Pro ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अब अगर आपका बजट है बीस हज़ार रुपये तो आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये यानी कि बीस हज़ार रुपये की कीमत में आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं, इस फ़ोन को ले सकते हैं अगर आपका बजट है बीस हज़ार रुपये का और गेमिंग वगैरह और बाकी अदर वर्क करना चाहते हैं इस फ़ोन पर, तो आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। अब हम बताते हैं थोड़ा सा आप लोगों को बेस्ट फ़ोन जिसमें आपको बड़ी बैटरी, ज़बरदस्त प्रोसेसर और एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, सैमसंग गैलेक्सी एफ फोर्टी वन। जी हाँ दोस्तों, सैमसंग गैलेक्सी एफ फोर्टी वन में आप लोगों को बहुत ही अच्छा प्रोसेसर मिल जाता है, साथ ही साथ एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, बड़ी बैटरी मिल जाती है, ज़बरदस्त कैमरा परफॉर्मेंस मिल जाती है। चलिए जानते हैं इस फ़ोन के स्पेक्स और प्राइस, फिर बताते हैं आप लोगों को इस फ़ोन के बारे में।
अगर बात करें परफॉर्मेंस के मामले में ऑक्टा कोर आप लोगों को प्रोसेसर मिलता है जो कि 2.3 के सैमसंग एक्सिनोस 9 प्रोसेसर होता है, जो कि सिक्स जी बी रैम और चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज के साथ आता है। तो ये फ़ोन आप लोगों को बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस भी देता है। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले में 6.4 इंचेस की super AMOLED full HD display देखने को मिलती है। इसमें आप लोगों को वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है, लेकिन एजेस और चिन बहुत ही पतले मिलते हैं, यानी कि फ़ोन देखने में प्रीमियम लगता है थोड़ा सा। कैमरे की बात करें तो 64 प्लस 8 प्लस 5 मेगापिक्सल का आप लोगों को क्वाड कैमरा सिस्टम मिलता है एलईडी फ्लैश के साथ, जहां पर 32 मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन और U S B type C port आप लोगों को मिलता है। तो बड़ी बैटरी भी आप लोगों को मिल रही है, सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी भी मिल रही है, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिल रहा है, U S B type C port मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को मिल रही हैं। कैमरा परफॉर्मेंस भी लाजवाब मिल रही है। तो अगर देखा जाए तो आप लोगों को ये फ़ोन मिलता है सत्रह हज़ार रुपये की कीमत में। तो सत्रह हज़ार रुपये की कीमत में आप लोगों को एक अच्छा फ़ोन मिल जाता है, जहाँ पर super AMOLED display, quad camera, एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले, बड़ी बैटरी, साथ ही साथ एक ज़बरदस्त कैमरा परफॉर्मेंस और उसके साथ साथ एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इस फ़ोन में मिल जाती हैं। जहाँ पर कम प्राइस भी आप लोगों को लगानी पड़ रही है, जहाँ पर आप बीस हज़ार लगा रहे हैं वहीं पर आप सत्रह हज़ार रुपये भी लगाकर इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं। अगर आपका बजट है सत्रह हज़ार रुपये और आप इस फ़ोन को प्यार करते हैं, लेना चाहते हैं, आपको अच्छा लगता है तो ले सकते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, इन टॉप फाइव बेस्ट फ़ोन में से आप लोगों को कौन से सबसे बेस्ट लगे, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye, take care and जय हिंद।